Hello everyone, welcome to tech sharmit. आज के सेशन में हम देखेंगे कि Medical terminology के वो कौन से प्रीफिक्स हैं जो डिनोट करते हैं किसी नंबर को या अमाउंट को। ठीक है, जैसा हमने देखा कि लास्ट सेशन से हमने एक सीरीज स्टार्ट करी है जिसमें हम Medical terminology को पूरा अच्छे से समझने वाले हैं, है ना। हम एक एक स्टेप बाय स्टेप उनको समझ रहे हैं। पिछले सेशन में हमने उसका इंट्रोडक्शन देखा था कि कैसे क्या Medical terminology होती है, कौन से उनके बेसिक एलिमेंट्स होते हैं, है ना। तो ये सब चीज़ हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। इस सेशन में हम डिस्कस करेंगे उन terminology को, उन terminology के प्रीफिक्सेस को जो हम यूज़ करते हैं किसी भी नंबर या अमाउंट को डिनोट करने के लिए। ठीक है, तो जैसा हमने लास्ट सेशन में डिस्कस किया था कि Medical terminology तीन या चार चीज़ों से कंपोज होती है। पहला होता है हमारा रूट वर्ड, प्रीफिक्स, सफिक्स और फिर आता है कनेक्शन वर्ड। ठीक है, तो इस सेशन से हम प्रीफिक्स के बारे में पढ़ना स्टार्ट करेंगे क्योंकि सब एक पूरा वास्ट टॉपिक है। इन कंपोनेंट को अगर आप ब्रेक डाउन करते हो, रूट वर्ड को, प्रीफिक्स को, सफिक्स को, तो हम स्टार्ट कर रहे हैं प्रीफिक्स से। ठीक है, प्रीफिक्स में अब बहुत सारे टाइप के प्रीफिक्सेस होते हैं, कुछ लोकेशन को रिप्रेजेंट करते हैं, कुछ कलर रिलेटेड इंफॉर्मेशन रिप्रेजेंट करते हैं, बट पहले जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो है वो प्रीफिक्स जो किसी नंबर या अमाउंट को रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे कुछ प्रीफिक्स प्लस उनके एग्जांपल्स भी यहाँ पे नोट डाउन किए हुए हैं, जिससे आप लोगों को इजीली समझ में आएगा कि उन प्रीफिक्स का मीनिंग क्या है और वो कैसे किसी अमाउंट या नंबर को डिनोट करते हैं। ठीक है, तो सेकंड स्लाइड पे चलते हैं। यहाँ पे हमारा पहला जो पॉइंट है, पहला जो प्रीफिक्स हम यूज़ कर रहे हैं वो है macro. आप लोगों ने साइंस के काफ़ी सारे बुक्स में macro रिलेटेड टर्म्स बहुत सुना होगा जिसमें macro यूज़ होता है। ठीक है, तो वैसे ही अगर आप Medical terminology की बात करते हो तो Medical terminology में बहुत सारे ऐसे कंडीशंस हैं जहाँ पे macro prefix का यूज़ किया जाता है। तो macro रिप्रेजेंट क्या करता है? Macro रिप्रेजेंट करता है लार्ज अमाउंट, ठीक है, या कोई भी एलिवेटेड चीज़ है, है ना, जैसे कोई एलिवेटेड तो इवन नहीं कहेंगे, बट लार्ज अमाउंट पे कोई भी चीज़ अगर हमारे को मिलती है किसी ऑब्जर्वेशन के अंदर, सपोज कोई ऐसा डिजीज़ है जो लार्ज अमाउंट पे शो हो रहा है, है ना, तो उसको किस उस कंडीशन को हम किससे रिप्रेजेंट करेंगे? Macro prefix से रिप्रेजेंट करेंगे। तो प्रीफिक्स क्या होता है? प्रीफिक्स वो चीज़ होती है जो हम स्टार्टिंग में लगा देते हैं, जो किसी भी terminology के स्टार्ट में आके उसका मीनिंग चेंज कर दे, उसको हम बोलते हैं प्रीफिक्स। तो अगर macro अगर आप किसी terminology के स्टार्टिंग में लगा रहे हो, किसी terminology के बिगनिंग में लगा रहे हो, तो वो कहीं ना कहीं इंडिकेट कर रहा है कि इसमें जो भी चीज़ हम रेफर कर रहे हैं वो एक लार्ज अमाउंट को, है ना, रिप्रेजेंट कर रहा है।
ठीक है, अब इसको क्लियर करने के लिए हम क्या करेंगे, हम कुछ एग्जांपल्स यहाँ पे देखेंगे जो macro prefix को यूज़ कर रहे हैं और फिर उनका मीनिंग समझेंगे। तो पहला एग्जांपल है मैक्रोसाइटोसिस। ठीक है, मैक्रोसाइटोसिस। तो अगर आप मैक्रो को देखोगे तो ये क्या है, एक प्रीफिक्स है जो हमने इस बिगनिंग में लगाया है, करेक्ट। मैक्रो को बिगनिंग में रखा है और कंप्लीट टर्म क्या है हमारी, मैक्रोसाइटोसिस। अब इसको पढ़ते हैं, इसको पढ़ने से आपको समझ में आएगा कि मैक्रो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ लिखा है macrocytosis refers to the presence of abnormal large red blood cells in the blood. ठीक है, तो ये क्या प्रेजेंट, uh, किसको प्रेजेंस कर रहा है, ये रेफर कर रहा है, ये presence of abnormally large red blood blood cells in the blood. तो उस चीज़ को रिप्रेजेंट करने के लिए हमने क्या यूज़ किया, हमने टर्म यूज़ किया मैक्रो, कि जब भी किसी बॉडी में या किसी ब्लड में लार्ज रेड ब्लड सेल्स को हमारे को रिप्रेजेंट करना है तो उस केस में हम यूज़ करेंगे मैक्रो। और कंप्लीट टर्म क्या है, मैक्रोसाइटोसिस। अब इसके आगे क्या लिखा है, this condition can be indicative of certain medical issues such as vitamin B twelve deficiency and folate deficiency anaemia. ठीक है, तो अब हमने इसको क्यों पढ़ा, अब सपोज आप किसी मेडिकल कोडिंग के लिए आपको कोई को आप लोगों को कोई कोड करना है तो उस केस में आप क्या करोगे, इस वर्ड को पढ़ोगे जो है मैक्रोसाइटोसिस, और फिर उसी से आपको आइडिया हो जाएगा कि मैक्रो यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है लार्ज अमाउंट को। ठीक है, तो ये एक एग्जाम्पल था। नेक्स्ट एग्जाम्पल है हमारे पास मैक्रोग्लोसिया। इधर क्या लिखा है, abnormal enlargement of the tongue which can be caused various congenital और एक्वायर्ड कंडीशंस। ठीक है, तो कॉन्जेनिटल, कॉन्जेनिटल कंडीशंस कौन सी होती है, जो बाय बर्थ से हो, है ना। तो यहाँ पे, यहाँ पे भी क्या कर रहा है, एबनॉर्मल एनलार्जमेंट। तो एनलार्जमेंट कितना है, काफ़ी बड़े लेवल पे, लार्ज अमाउंट है। ठीक है, तो क्या करेंगे, अगर इस तरह का मैक्रोग्लोसिया अगर आपने कहीं पे टर्म यूज़ किया है तो वहाँ पे मैक्रो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, लार्ज को, है ना, लार्ज अमाउंट को। ठीक है, तो ये था इसका सेकंड एग्जाम्पल। फिर आता है हमारे पास मैक्रो एल्ब्यूमिन्यूरिया। यहाँ क्या लिखा है, macro albuminuria is a condition characterized by the presence of significant amount of albumin, a protein in the urine. It is often used as an indicator of kidney damage and can be associated with various renal and metabolic disorders. ठीक है, तो ये भी एक डिजीज को रिप्रेजेंट कर रहा है जिसका टर्म क्या है हमारे पास, terminology है मैक्रो एल्ब्यूमिन्यूरिया। तो यहाँ पे जो इनिशियल मैक्रो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है लार्ज अमाउंट को। ठीक है, तो ऐसे आप टर्म्स को, मेडिकल टर्म्स को ब्रेक डाउन करोगे। तो पहला जो हमने पॉइंट कवर किया वो है मैक्रो। अब आप जब भी कोई Medical terminology को रीड करते हो और वहाँ अगर आपको मैक्रो मिलता है तो उसका मीनिंग वही है कि हम किसी लार्ज अमाउंट को इंडिकेट कर रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट टर्म देखते हैं, नेक्स्ट प्रीफिक्स। नेक्स्ट प्रीफिक्स है हमारे पास माइक्रो। माइक्रो क्या है? मैक्रो का बिल्कुल अपोजिट है। वहाँ पे हम क्या रिप्रेजेंट करते हैं? लार्ज अमाउंट को। यहाँ पे हम क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं? स्मॉल अमाउंट को। तो यहाँ पे भी मैंने कुछ, अगर जैसे आपको कोई भी टर्मिनोलॉजी के आगे माइक्रो लिखा हुआ मिलता है तो इसका मतलब है कि वहाँ पे जो अमाउंट है मे बी किसी डिजीज का या किसी सिम्टम का, वो बहुत लेस है, स्मॉल है, ठीक है। तो अगर इसके एग्जांपल देखोगे तो यहाँ पे क्या है? माइक्रोसाइटोसिस। वहाँ पे हमने मैक्रोसाइटोसिस देखा था जिसमें लार्ज ब्लड सेल्स थे। यहाँ पे क्या है? Microcytosis is a condition characterized by the presence of abnormally small red blood cells. वहाँ पे क्या था? लार्ज रेड ब्लड सेल्स। तो डिजीज तो दोनों ब्लड सेल से रिलेटेड है, बट एक जगह पे प्रीफिक्स इंडिकेट कर रहा है लार्ज। अगर आपको मैक्रो मिल रहा है टर्म में तो वो इंडिकेट कर रहा है लार्ज को, और अगर आपको माइक्रो मिल रहा है तो वो इंडिकेट कर रहा है स्मॉल को, ठीक है। तो यहाँ पे वही लिखा है, microcytosis is a condition characterized by the presence of abnormally small red blood cells. It is often associated with disorder like iron deficiency anemia and thalassemia affecting the oxygen carrying capacity of the blood. ठीक है, तो ये कुछ सिम्टम्स यहाँ पे बताएँ और उनका रीजन बताया कि ये किस वजह से ये डिसऑर्डर्स होते हैं, किन डिसऑर्डर्स की वजह से ये होता है, ठीक है। फिर हमारे पास आता है माइक्रो एंजियोपैथी। इसमें क्या लिखा है? Micro angiopathy refers to a small vessel disease. तो यहाँ पे भी क्या है? वेसल डिजीज स्मॉल लेवल पे, particularly affecting the small blood vessels. It is often associated with the condition like diabetes mellitus and can lead to complication in organs and tissues due to impaired blood flow. तो ये डिजीज भी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? स्मॉल अमाउंट को। यहाँ पे क्या कर रहा है? Micro angiopathy, small vessel disease. फिर आता है हमारे पास माइक्रो एल्ब्यूमिन्यूरिया। इस ये बिल्कुल इसका अपोजिट हमने देखा था माइक्रो एल्ब्यूमिन्यूरिया, यहाँ पे है माइक्रो एल्ब्यूमिन्यूरिया। ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? अगर मैं इसको मीनिंग आपको शो करूँ तो यहाँ पे ये रिप्रेजेंट कर रहा है is a condition where a small amount of albumin, a protein, and uh, are present in the urine. It can be early indicator of the kidney damage, often associated with the conditions such as diabetes or hypertension. तो ये भी एक डिजीज को रिप्रेजेंट कर रहा है, बट किस लेवल पे? अगर आपको अभी मेडिकल पूरा टर्मिनोलॉजी का मीनिंग क्लियर नहीं हो रहा तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि अभी हम सिर्फ फोकस कर रहे हैं प्रीफिक्स पे। तो प्रीफिक्स माइक्रो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? माइक्रो रिप्रेजेंट कर रहा है स्मॉल अमाउंट को, और मैक्रो रिप्रेजेंट करता है लार्ज अमाउंट को, ठीक है।
तो ये दो पॉइंट हमने कवर किया। थर्ड पे मूव करते हैं। <clears throat> थर्ड है हमारे पास हाइपर। हाइपर क्या रिप्रेजेंट करता है? किसी भी हायर लेवल को या अबव नॉर्मल या एलिवेटेड। तीन टर्म से आप इसको डिफाइन कर सकते हो, हायर, अबव नॉर्मल और एलिवेटेड, जो बढ़ता हुआ है, ठीक है। तो इसके एग्जांपल्स क्या क्या है? हाइपरटेंशन एक बहुत कॉमन यूज टर्म है, हाइपरटेंशन। हाइपरटेंशन टेंशन और high blood pressure is a medical condition where the force of blood against the walls of the arteries is consistently too high. It is significant risk factor for cardiovascular disease और एंड अदर हेल्थ प्रॉब्लम। तो हाइपरटेंशन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? यहाँ पे हाइपर टर्म आ रहा है तो वो रिप्रेजेंट कर रहा है हायर और अबव नॉर्मल या एलिवेटेड को। फिर आता है हाइपरथायरॉयडिज्म। इसका मीनिंग क्या है? Hyperthyroidism is a condition in which the thyroid thyroid gland produces excess of thyroid hormones. This can result in overactive metabolism lead, uh, leading to a symptom such as weight loss, increasing increased heart rate and nervousness. तो ये किसमें रिप्रेजेंट कर रहा है? हाइपरथायरॉयडिज्म। तो यहाँ पे भी हाइपर टर्म क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? अबव नॉर्मल, ठीक है। फिर आता है हमारे पास third point hyperglycaemia. Hyperglycaemia is a medical condition characterised by elevated level of glucose. तो यहाँ पे टर्म क्या मिल रही है आपको? एलिवेटेड। तो जैसे बताया था कि हाइपर भी एलिवेटेड को ही रिप्रेजेंट करता है, तो वही आया कि hyperglycaemia is a medical condition characterised by elevated levels of glucose in the blood. It is commonly associated with the diabetes mellitus and can lead to various complication if not managed properly. तो ये भी एक डिजीज है, बट पूरा डिजीज का अगर आपको अभी डाउट हो रहा है तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी हम फोकस कर रहे हैं सिर्फ प्रीफिक्स पे। तो प्रीफिक्स हाइपर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? हायर और अबव नॉर्मल। फिर इसका अपोजिट क्या आएगा? हाइपो। हाइपो क्या रिप्रेजेंट करता है? लो, बिलो नॉर्मल और डिक्रीज। अब यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? Hypoxia. Hypoxia is a condition in which there is insufficient oxygen reaching the body tissues. It can be caused by various factors including respiratory and cardiovascular issues and can lead to a symptom such as shortness of breath, uh, confusion and cyanosis. ठीक है, तो ये क्या रिप्रेजेंट करता है? हाइपोक्सिया। तो यहाँ पे जो हाइपो टर्म है वो रिप्रेजेंट करती है बिलो नॉर्मल। मोस्टली इंटरव्यूज में क्वेश्चन पूछा जाता है difference between hyper and hypo. तो जो हाइपर है वो रिप्रेजेंट करेगा हायर और अबव नॉर्मल, हाइपो रिप्रेजेंट करेगा लोअर और बिलो नॉर्मल। वैसे सेकंड एग्जांपल है हमारे पास हाइपो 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 फिर है हमारे पास hypokalemia. Hypokalemia is a condition characterized by lower than normal levels, lower than normal levels, ठीक है। तो यही हमारा प्रीफिक्स रिप्रेजेंट कर रहा है, lower than normal levels of potassium potassium in the blood. Potassium is essential for various bod-, uh, body functions including nerve and muscle cell function. Hypokalemia can be, uh, can lead to weakness, muscle cramp and irregulation heart rhythm, ठीक है।
तो ये देखा एग्जांपल। फिर है हमारे पास हाइपोटेंशन, तो वो बिल्कुल हाइपरटेंशन का अपोजिट होगा। हाइपोटेंशन और low blood pressure is a medical condition where the force of the blood against the walls of arteries is consistently too low. It can result in symptoms like dizziness, fainting and fatigue. ठीक है, तो ये कुछ प्रीफिक्स हमने यहाँ पे पढ़े जो रिप्रेजेंट करते हैं हमारे अमाउंट को या नंबर को। ठीक है, तो medical terminology prefix that denote number और अमाउंट। तो कौन से कौन से पॉइंट पढ़े? Macro जो रिप्रेजेंट करता है लार्ज अमाउंट को, उसके कुछ एग्जांपल्स देखे। फिर पढ़ा माइक्रो जो स्मॉल, स्मॉल अमाउंट को रिप्रेजेंट करता है, उसके एग्जांपल हैं। हाइपर अबव नॉर्मल और हायर इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है, डिनोट करता है। Hypo जो लो और बिलो नॉर्मल को रिप्रेजेंट करता है। और फिर आज का हमारा क्वेश्चन है ये वाला, क्योंकि ये सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस कर लिए। और आज का जो क्वेश्चन रहेगा वो है what are the key component of medical terminology. तो ये सेशन में हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं प्रीवियस सेशंस में, और हम ये पूरा सेशन एक सीरीज़ में कर रहे हैं। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आपको अगर इसका आंसर नहीं पता तो आप पहले वो सेशंस देखें और फिर इसका आंसर कर सकते हैं। तो जो भी करेक्ट आंसर होगा उसको पिन कर देंगे कमेंट सेक्शन में, और जिससे बाकी लोग भी उसका रेफरेंस ले पाएँ। ठीक है, तो इस सेशन के लिए इतना ही था। I hope ये आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट सेशन में बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching tech Sharmit.